आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि password managers क्या होते हैं, क्या आपको password manager के ऊपर ट्रस्ट करना चाहिए, कौन सा password manager, किस टाइप के password managers होते हैं, क्या क्या फंक्शंस होते हैं, क्या यूज़ करना चाहिए हमें, क्या यूज़ नहीं करना चाहिए। तो सारी चीज़ें password manager के बारे में ए टू जेड आज के इस वीडियो में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। Password manager भी एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में मैं काफ़ी बात करने वाला हूँ इस चैनल के ऊपर। अलग अलग password managers को हम लोग टेस्ट करके भी देखेंगे। तो आज मैं आप लोगों को बेसिकली एक्सप्लेन करूंगा कि password manager क्या होता है, कैसे फंक्शन करता है, किस टाइप के यहाँ पे फंक्शंस होते हैं, एंड धीरे धीरे हम लोग password managers के और डिटेल्ड वीडियोस इस चैनल पे बनाते रहेंगे। सो, बिना किसी डिले के हम लोग यहाँ पे शुरुआत करते हैं कि password manager बेसिकली होता क्या है। Password manager बेसिकली एक सॉफ्टवेयर होता है जो आपके सारे पासवर्ड्स को सेव करके रखता है एक एनक्रिप्टेड फॉर्म में, जो कि एक मेन password से प्रोटेक्टेड रहता है। मतलब सिर्फ आपको अपना एक मेन password यहाँ पे डालना रहता है। जैसे ही आप लोग अपना एक मेन password डाल देते हो, आपके सारे पासवर्ड्स अनलॉक हो जाते हैं। जिस भी वेबसाइट में आप रहते हो उसका password आपको ईजिली मिल जाता है। सो password manager बेसिकली यहाँ पर चार मेन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जो पहली प्रॉब्लम है कि पीपल रीयूज पासवर्ड्स, एक ही password को हम लोग अलग अलग वेबसाइट्स में यूज करते रहते हैं। तो password manager क्योंकि आपके सारे पासवर्ड्स को रिमेंबर रख कर सकता है, तो फिर वो डिफरेंट डिफरेंट यूनिक पासवर्ड्स रहते हैं। हमें किसी भी हमें सिर्फ एक password को याद करना रहता है एंड then सारी वेबसाइट के password अनलॉक हो जाते हैं। तो हमें रीयूज करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। सेकेंड प्रॉब्लम होती है using easy to remember passwords. Birthday हो गया, नाम हो गया, आई लव यू जानू हो गया, ये सारे जो भी हम लोग पासवर्ड्स यूज करते रहते हैं उसकी हमें रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी अगर हम लोग किसी password manager का यूज कर रहे हैं तो। फिर ये एक और मेन प्रॉब्लम सॉल्व करता है मैनुअली टाइप करने की। अगर आपको मैनुअली टाइप करने की आदत नहीं है, बार बार अपने लंबे लंबे password को टाइप करना पसंद नहीं है, तो भी यहाँ पर password manager सिर्फ एक क्लिक में आपके पासवर्ड्स को ऑटो फिल कर सकता है। और अगर आप लोग मोबाइल यूज कर रहे हो तो सिर्फ आपकी फिंगर आईडी, फिंगरप्रिंट से ये सारे पासवर्ड्स ऑटो फिल हो जाएंगे। चौथी जो यहाँ पे प्रॉब्लम आती है वो आती है खूब सारे अकाउंट्स के password को मैनेज करना। अगेन यहाँ पे password manager काफ़ी काम में आता है अगर आपके बहुत सारे अकाउंट्स होते हैं तो, जैसे मेरे खुद के पर्सनली हैं। सो अब आप लोग पूछोगे कि डिफरेंट password रखने ही क्यों है हमें, क्योंकि 2021 और पिछले कुछ सालों में काफ़ी यहाँ पे डेटा ब्रीचेस हो रहे हैं, चाहे वो कैनवा हो जाए, सोनी हो जाए, जोमेटो हो जाए, आपकी जो पासवर्ड्स है वो भी लीक हो रहे हैं। एंड अगर आपने सेम ही password यूज़ किया है और अगर वो लीक हो गया तो वो पासवर्ड्स आपके अलग अलग डिफरेंट वेबसाइट्स पे जाके उसको टेस्ट करेगा हैकर, चाहे वो आपका जीमेल हो जाए, चाहे वो आपकी बैंकिंग डिटेल्स हो जाए, या फिर कोई डिफरेंट वेबसाइट्स हो जाए, वहाँ पे अगर वो password लग गया तो वो भी आपकी वेबसाइट्स हैक हो जाएगी। और मान लो अगर आपका ईमेल ही हैक हो गया, ईमेल से आपके सारे अकाउंट्स लिंक होते हैं, तो तो काफ़ी दिक्कत में आ जाओगे आप। इसीलिए डिफरेंट पासवर्ड्स का यूज़ करना यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पर मैं कुछ फंक्शंस के बारे में बात करता हूँ जो password managers आपको फंक्शन प्रोवाइड करते हैं। ये बाइंग गाइड का वीडियो नहीं है, मैं password managers को कैसे चुने, क्या उसमें बाइंग गाइड रहेगी, कौन कौन से फैक्टर्स को हमें देखना चाहिए, उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अभी यहाँ पर मैं बेसिकली आपको बता देता हूँ कि password managers में आपको क्या क्या यहाँ पर फंक्शंस देखने को मिलते हैं। पहला जो फंक्शन है वो है password जनरेटर का। एक अच्छा strong password अगर आपको बनाना है तो यहाँ तो फिर आप लोग एक सेपरेट टूल का यूज़ कर सकते हो, या फिर इनका खुद का जो password जनरेटर है उसका भी आप लोग यूज़ कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा strong password आपको बना सकता है। फिर आता है पासवर्ड्स को सेव करना। अगर आप लोग किसी नए वेबसाइट में लॉगिन कर रहे हो तो ये उसे ऑटोमेटिकली सेव कर लेगा और अगली बार से आपको मैनुअली यहाँ पर टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर यहाँ पर आप लोग नोट्स भी सेव कर सकते हो, उसमें आप लोग अपने बैकअप कोड्स या जो भी आपको डालना है वो आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद आपकी अगर कुछ यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स है, आपका एड्रेस हो गया, आपके क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन हो गई, वो भी यहाँ पर आप लोग सेव कर सकते हो। ऑटो फिल कर सकता है, ये मोबाइल ऐप्स रहते हैं इनके जो कि अनलॉक हो जाते हैं फिंगरप्रिंट या फिर फेस आईडी से शेयर कर सकते हो आप लोग पासवर्ड्स, पासवर्ड्स को इंपोर्ट कर सकते हो दूसरे password manager से या फिर ब्राउजर से। तो ये कुछ यहाँ पे मेन फंक्शंस रहते हैं। और एक और जो फंक्शन ये लोग प्रोवाइड करते हैं आजकल वो है एनक्रिप्टेड स्टोरेज का। मतलब आप लोग यहाँ पे कुछ अपना डेटा डाल सकते हो। यूजुअली आपको एक जीबी तक का एनक्रिप्टेड स्टोरेज मिल जाता है जो कि कोई नहीं पढ़ सकता है, सिर्फ वो आप ही के मास्टर password से अनलॉक होता है। सो हम लोग फंक्शंस के बारे में और डिटेल में भी बात करेंगे password manager बाइंग गाइड के वीडियो में। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक ये क्वेश्चन आता है कि हम लोग क्या ब्राउजर में जो password manager रहता है उसका यूज़ करें या फिर एक सेपरेट password manager जो आता है उसका यूज़ करें। अब जो ब्राउज़र में जो password managers आते हैं, देखो सारे ब्राउज़र्स ना सेम है, चाहे वो क्रोम ले लो, चाहे वो फायरफॉक्स ले लो, चाहे ब्रेव ले लो, सब सेम है। सबकी जो मेन फंक्शनैलिटी है वो है एक अच्छा ब्राउज़र बनाना। password management उसकी एक एडिशनल फंक्शनैलिटी है, इसीलिए password management में आपको यहाँ पे काफ़ी ड्रॉबैक्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि उनका यहाँ पर खुद एक सेपरेट password जनरेटर नहीं होता है और ऑटोफिल नहीं कर सकते आप लोग मोबाइल में। देन उन पासवर्ड्स को एक्सेस करना यहाँ पर काफ़ी ईजी हो जाता है। आप लोग सिर्फ लैपटॉप का password डालोगे, वो वाले पासवर्ड्स रिवील हो जाते हैं। कोई टू फैक्टर यहाँ पर ऑथेंटिकेशन नहीं होता है, कोई ईमेल वेरिफिकेशन नहीं होता है, कोई मास्टर password नहीं होता है। कभी कभार हम उसे ऑफलाइन एक्सेस भी नहीं कर पाते हैं। तो ब्राउजर का जो password manager रहता है वो काफ़ी ही घटिया रहता है। और यहाँ पर उसका एक मेन रीज़न ये भी है कि जो मोस्टली ब्राउजर्स रहते हैं वहाँ पर password जो रहते हैं वो प्लेन टेक्स्ट में स्टोर होते हैं, जो उनका एनक्रिप्शन रहता है वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहता है। And those do not follow the best security practices, क्योंकि वो एक प्रोफेशनल password manager नहीं है, उनकी वो एक बस एक एडिशनल फंक्शनैलिटी है। उसको हैकर्स भी इजीली क्रैक कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं रहेगी किसी के लिए क्रोम से password निकालना।
काफ़ी इजीली वहाँ से वो लोग क्रैक कर सकते हैं। इनफैक्ट बहुत सारे ब्राउजर्स तो मेंशन भी नहीं करते उनके password इंक्रिप्शन क्या यूज़ हुआ है, क्या वहाँ पे सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स यूज़ हुए हैं, वो सारी चीज़ें तो वो लोग मेंशन भी नहीं करते हैं। सो, क्या आप लोगों को password managers को ट्रस्ट करना चाहिए? ऑब्वियसली आपको सारे password manager को ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। कुछ जो एस्टैब्लिश प्लेयर हैं जिनकी हिस्ट्री अच्छी रही है, जिन्होंने प्रॉपर सिक्योरिटी मेजर्स लिए हैं, जिनके पास प्रॉपर इंक्रिप्शन है, जिनके प्रॉपर सिक्योरिटी ऑडिट्स हुए हैं, या फिर जो ओपन सोर्स होते हैं जैसे कि बिटवार्डन। सो क्या आप लोगों को password manager यूज़ करना चाहिए? क्या उसकी एक्चुअल में रिक्वायरमेंट है? मेरे हिसाब से आज की डेट में सभी लोगों को password manager यूज़ करना चाहिए। अगर आपके ऑनलाइन 20 से ज़्यादा अकाउंट है तो फिर आपको एक password manager की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि वो आपको एक strong password जनरेट करने में हेल्प करता है, थोड़ा कन्वीनियंट हो जाता है और आप लोग किसी भी डिवाइस में उसको ईजिली एंटर कर सकते हो। लेकिन क्या सभी को पेड password manager की रिक्वायरमेंट रहेगी? जी नहीं, आपको शायद से पेड password manager की रिक्वायरमेंट नहीं रहे। फ्री में भी आजकल काफ़ी अच्छे अच्छे आ गए हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन कि आप लोग किस टाइप का काम कर रहे हो, आप लोग कितना टाइम इंटरनेट पे स्पेंड करते हो, कितना टाइम आप लोग लॉग इन लॉग आउट करते रहते हो, उस पर डिपेंड करेगा कि आपको फ्री वाला लेना चाहिए या फिर पेड वाला लेना चाहिए। अब कौन सा अच्छा है, कौन सा लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए, फ्री में कौन सा अच्छा है, पेड में कौन सा अच्छा है, उसके वीडियोस मैं ले आऊँगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, उसके वीडियोस आपको मिल जाएंगे। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.